जंगल सत्याग्रह और संग देश स्वाधीनिता का अम्रित मोहतसव मना रहा है स्वतंतृता संगराम में संग का योगदान क्या है? इस वीडियो में हम इसका उत्तर ढूंडने और समझने का प्रयास करेंगे वीडियो में लिये गए तत्य राष्ट्रिय सोयम सेवक संग के अभी लेखागार मिस्थित मूल प्रलेखों तत्कालीन केशरी और महाराश्र इन दो मराठी पत्रों पर आधारित है स्वतंत्रता संग्राम में संग का योगदान जानने के लिए सबसे पहले हमें आध्य सर संग्चालक डॉक्टर केशव बलीराम हेट गिवार के योगदान और उनकी राष्ट्र भक्ती से परिपोर्ण वैचारिकी को समझना चाहिए स्वतंत्रता कब और कैसे मिलेगी यह प्रश्ण सर्वत्र जब पूछा जा रहा हो तब हम पराधीन क्यों हुए और हमारी स्वतंत्रता अक्षोन कैसे रहे इस प्रश्ण का नकेवल मोलभूत चिंतन बल्कि इस पर उपाय भी डॉक्टर साहब ने आरंब कर दिये हिंदू समाज की आंतरिक शक्ती बढ़ाने पर उनका जोर और सारा ध्यान के दुरिथा जंगल सत्याग्रह की प्रिष्ट भूमी सविने अवग्या आंदोलन 12 मार्च 1930 भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में बहुत महत्व पूर्ण ती थी है अंग्रेजों द्वारा बनाए नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने इसी दिन डांडी यात्रा शुरू की थी करणावती के साबरमती आश्रम से शुरू हुई इस यात्रा का उद्देश्य नमक कानून को तोड़ना था जो अंग्रेजों के खिलाफ देश भर में विरोध का एक बड़ा संकेत था 24 दिनों में 241 मिल की दूरी तै करते हुए गांधी जी और उनके साथ 89 सत्या ग्रहियों ने 6 अप्रेल 1930 को दांडी के समुद्र किनारे पर चुटकी भर नमक उठा कर नमक कानून की अवग्या की कानून की अवग्या करने के कारण देश भर में 60,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया इन दिनों संग का कार्य मध्य प्रांत में ही प्रभावी हुपाया था यहां नमक कानून के स्थान पर जंगल कानून तोड़ कर सत्या ग्रह करने का निश्चे हुआ डॉक्टर केशव बलीराम हेटगेवार संग के सरसंग चालक का दाईत्व डॉक्टर लक्ष्मन वासुदेव परांजपे को सौंप स्वयम अन्य स्वयम सेवकों समाज जनों के साथ सत्या ग्रह करने गए सत्या ग्रह हेतू यवतमाल जाते समय पुसद नामक स्थान पर एक जनसभा आयोजित की गई और डॉक्टर हेट गिवार ने फिरंगी हुकूमत से देश को स्वाधीन कराने के लिए प्रिर्णादाई भाशन दिया ब्रिटिशों ने 1927 में इंडियन फॉरेस्ट एक बनाया था जो खासकर मध्यपरांथ और बरार के किसानों के लिए मारक साबित हुआ था तो बरार और मध्यपरांथ में ऐसा तै हुआ कि जंगल सत्याग्र किया जाएगा और उसका प्रारंब केंद्र यवतमार जिला के पुसद गाव से होगा और वो 10 जुलाई 1930 से इसका प्रारंब होगा ये तै हुआ इसके पहले ही संग के संस्थापप डॉक्टर हेडगेवार ने ये निश्चित किया था कि मैं इस जंगल सत्याग्र में भाग लेने जाएगा तो 20 जून 1930 को सभी संग स्वयंशकों को लिखे पत्र में उन्होंने ये सूचित किया कि वे जंगल सत्याग्र में भाग लेने ज जानना और समझना आवश्यक है कि देश को स्वतंत्रता किसी एक दल एक परिवार एक व्यक्ति एक समुदाय विशेश के प्रयासों से नहीं बलकि समुचे देश वासियों के संयोक्त प्रयासों से मिली है स्वतंत्रता संग्राम की बली बेदी पर आउती देने वाले देश भक्तों की कतार बहुत बड़ी रही है एक विशेश नेरेटिव के तहट एक परिवार और दल विशेश के योगदान की ही चर्चा होती है जो की अन्य स्वतंत्रता सैनानियों के साथ अन्याय है इसलिए स्वाधीनिता संग्राम में संग के योगदान को जन जन तक पहुँचाने में हम सब की भूमिका होनी चाहिए